दोस्तों जियो के बाद टाटा कंपनी अभी बिल्कुल फॉर्म में आ चुका है। जियो भारत के अंदर कौन कौन से सर्विस प्रोवाइड करते हैं? डेफिनेटली वो अपने 4G service provide करते हैं, प्रीपेड पोस्टपेड, अपने ब्रॉडबैंड सर्विस जियो यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं jio fibre के नाम से। लेकिन वहां पर अगर मैं टाटा कंपनी की बात करता हूं तो एक टाइम था जब टाटा कंपनी भी अपने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करते थे, अपने 2G 3G service provide करते थे टाटा इंडिकॉम, टाटा डोकोमो के नाम से। लेकिन अभी टाटा कंपनी का जो मोबाइल सेक्टर है वो बिल्कुल बंद हुआ पड़ा है। लेकिन टाटा और दो तरीके का सर्विस भारत के अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं, एक जो है DTH service और सेकंड जो है broadband service. Recently Tata Sky का नाम बदलकर tata play कर दिया गया है और tata play जब से रिब्रांडेड हुआ है, टाटा अपने ब्रॉडबैंड मार्केट के ऊपर काफी ज्यादा अमाउंट ऑफ फोकस किया है। और यहाँ पर टाटा की तरफ से आपको बिल्कुल 1150 रुपए वाले प्लान एब्सोल्युटली फ्री यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। किस तरीके से मिलेंगे आपको ये फ्री प्लान? जिस तरीके से रिलायंस जो पहले जब आया था फ्री दे रहा था, ठीक उसी तरीके से टाटा कंपनी मार्केट कैप्चर करने के लिए काफी ज्यादा फ्री ऑफर यहां पर प्रोवाइड कर रहा है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं पूरा डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, हमारे और आपके चैनल tech scan पर मेरे लिए एक ब्रांड न्यू आईफोन 12 का गिवअवे चल रहा है। अगर आपने गिवअवे के अंदर अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक आपको गिवअवे वाले वीडियो का लिंक मिल जाएंगे, उस वीडियो को देखो, गिवअवे के अंदर पार्टिसिपेट करो और आपको मिल सकता है एक ब्रांड न्यू आईफोन 12। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों टाटा कंपनी की तरफ से ये जो पर्टिकुलर प्लान को लॉन्च किया है, ये इस तरीके का प्लान जो रिलायंस जियो की तरफ से पहले भी लॉन्च किया गया है, अभी भी चल रहा है रिलायंस जियो के अंदर, जो है jio fibre के साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जियो के अंदर jio fibre के कनेक्शंस लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहले का जो एक महीने का सर्विस एब्सोल्युटली फ्री मिलेंगे वो एज ए ट्रायल पीरियड। सबसे पहले आपको ये देखने के लिए वो दिया जाता है क्या जियो की तरफ से ये जो ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड किया जा रहा है क्या आप उससे सेटिस्फाइड हो या नहीं हो, वो चेक करने के लिए आपको एक महीने का सर्विस जियो की तरफ से फ्री दिया जाता है 150 Mbps के स्पीड के साथ। ठीक सिमिलर ऑफर आपको टाटा कंपनी की तरफ से दिया जा रहा है। मतलब अगर आप एक ब्रॉडबैंड कनेक्शंस लेना चाहते हैं, आपने टाटा कंपनी के अंदर अप्रोच किया, मेनली टाटा के जो एप्लीकेशन है वहां पर से जाकर आपने अप्रोच किया, आपके घर पर टाटा की तरफ से जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो यहाँ पर लगा दिया गया। tata play fibre सर्विस के लिए जो भी इंस्ट्रूमेंट है लगा दिया गया, जो भी मेनली ऑप्टिकल फाइबर के कनेक्शंस होते हैं, जो लैंडलाइन कनेक्शंस होते हैं वो भी आपके घर पर यहाँ पर लगा दिया गया। और इसके बदले में आपको 1500 रुपए देना पड़ेगा जो कंप्लीटली रिफंडेबल होंगे। ठीक है, एज ए सिक्योरिटी डिपॉजिट आपने 1500 रुपए दे दिया, कनेक्शंस लगा दिया गया, तो आपको टाटा की तरफ से 1150 रुपए वाला प्लान को एक्टिवेट कर दिया जाएगा, जो है 200 Mbps का speed, 3300 GB data, unlimited landline calling free. तो ये वाला ऑफर जो लगा दिया गया, आपने एक महीने यूज किया, अगर आपको पसंद आया तो डेफिनेटली रख सकते हैं सिमिलर प्राइस पॉइंट के अंदर। अगर आपको पसंद नहीं आया तो 30 दिन से पहले अगर आप उसे वापस कर देते हैं तो आपको जो 100% रिफंड है वो आपको मिल जाएंगे। मतलब 1500 रुपये आपने दिया था, 1500 रुपये आपको रिफंड मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन 30 दिन खत्म होने के बाद जाकर आपने वापस करने का डिसीजन लिया, 30 दिन खत्म हो गया, तो इस जगह के अंदर आपको मेनली टाटा कंपनी की तरफ से 1000 रुपए रिफंड कर दिया जाएगा, 500 रुपए ले लिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर 200 Mbps वाला जो प्लान है वो आपको ट्रायल करने के लिए दिया गया था, लेकिन आपने ये सोचा कि भाई मुझे 200 Mbps नहीं चाहिए, इतना स्पीड लेकर मैं क्या करूंगा, मुझे 100 Mbps चाहिए। तो आपने एक महीने का फ्री ट्रायल यूज किया। उसके बाद आप क्या किया कि 100 Mbps वाले जो प्लान tata play की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है, आपने 100 Mbps वाला प्लान जो वो 3 महीने का प्लान एक बार में ले लिया। तो इस जगह के अंदर भी जो 1500 रुपए अपने सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो आपको कंप्लीटली रिफंड मिल जाएंगे, एकदम रिफंड आपको वहां पर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आपने ये सोचा कि भाई देखो मुझे 100 Mbps वाले प्लान भी नहीं चाहिए, मुझे 50 Mbps वाले प्लान चाहिए, तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आपने 50 Mbps वाला जो प्लान है वो आपने तीन महीने के लिए एक बार में ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, 3 महीने के लिए एक बार में ले लिया, तो 500 रुपये इंस्टेंट रिफंड आपको दे दिया जाएगा। और जो 1000 रुपए है वो आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट रहेंगे, आपका ही होंगे वो पैसा, लेकिन सिक्योरिटी डिपॉजिट पर रहेंगे, वो आपको इंस्टेंटली रिफंड नहीं मिलेंगे। बाद में कुछ साल बाद आप ये सोचा कि भाई टाटा के ब्रॉडबैंड अभी अच्छा नहीं है, मैं वापस कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, तो तब अगर आप वापस करते हैं तो ये जो 1000 रुपये अपने सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया था वो आपको वापस दे दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का plan mainly tata play fibre की तरफ से यहाँ पर दिया जा रहा है। काफ़ी बढ़िया प्लान है टाटा की तरफ से, काफ़ी बढ़िया प्लान यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है अपने ग्राहकों के लिए। मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए क्योंकि ये कंपनी कुछ दूसरा अप्रोच से अपने कस्टमर्स को अपने से जोड़ना चाहते हैं। तो ये सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था tata play fibre कंपनी की तरफ से, जो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूं। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आप सभी से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।